Hello friends, welcome to my channel. आज के वीडियो में मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ किस तरह आप अपने एक रेडीमेड सूट जिसमें कि पहले से ही डिज़ाइन होता है, आगे की तरफ एम्ब्रॉयडरी होती है, उसे आप कट कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये मेरे पास एक सूट का कपड़ा है जिसमें कि आप देख सकते हैं आगे की तरफ बहुत ही ब्यूटीफुल कश्मीरी कढ़ाई हो रखी है और नीचे की तरफ छोटी छोटी बूटियां हैं। ये देखिए एम्ब्रॉयडरी की हुई है। तो ये फ्रंट साइड है कुर्ती का और ये जो बाकी का रिमेनिंग कपड़ा है ये इसमें सलवार और कुर्ती का बैक साइड दोनों निकलेगा। तो ये जो कपड़ा होता है इसमें आप अपनी कुर्ती और सलवार दोनों निकाल सकते हैं। और साथ में हमें ये मिला हुआ है एक स्टोल या फिर आप इसे दुपट्टा भी कह सकते हैं। साइड की तरफ यहाँ पे एम्ब्रॉयडरी हो रखी है। तो सबसे पहले हम इस डिज़ाइन को इस तरह से फैला के लगा लेंगे और अब हम मेजरमेंट शुरू करेंगे। तो ये देखिए, ये हमारा जो डिज़ाइन है वो यहाँ तक है, तो आप इससे दो इंच एक्स्ट्रा नीचे की तरफ ले सकते हैं, क्योंकि डिज़ाइन से बहुत ज़्यादा नीचे तक आप जाएंगे तो आपको नीचे की तरफ डिज़ाइन नहीं मिलेगा कुर्ती का, तो वो भी अच्छा नहीं लगेगा। और ऊपर की तरफ से हम सिर्फ आधा इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लेंगे जो कि हम शोल्डर के टाइम पे स्टिच करते हुए उसे सिलेंगे। तो आधा इंच डिज़ाइन से मैंने ऊपर की तरफ कपड़ा लिया है और नीचे की तरफ मैंने डेढ़ से दो इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लेते हुए मार्किंग कर दी है। अब ये देखिए, इस मार्किंग को हम स्ट्रेट सीधी लाइन खींच के बराबर कर देंगे, ऊपर से भी और नीचे से भी। तो ये हमारे कुर्ती की लेंथ निकल के आ गई है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। ये देखिए, हमारी लेंथ निकल के आ गई है। अब हम इस डिजाइन का बिल्कुल सेंटर का पार्ट लेंगे, बिल्कुल बीचों बीच का हिस्सा, और वहां पे इस तरह मार्किंग कर देंगे और इसे हम बिल्कुल बीच से इस तरह फोल्ड कर लेंगे। तो इस बात का बहुत अच्छे से ध्यान दें कि जो आपका फोल्ड है वो आपके एम्ब्रॉयडरी का, आपके डिजाइन का बिल्कुल बीचों बीच वाला हिस्सा होना चाहिए। वहां से आपको अपने कुर्ती को, कुर्ती के फैब्रिक को फोल्ड करना है। ये देखिए, मैंने बिल्कुल डिजाइन का बीचों बीच का हिस्सा लिया है और ये मैंने फोल्ड कर दिया है। आप देखिए, आपके नेकलाइन का बिल्कुल बीच का हिस्सा होना चाहिए और नीचे तक जो एम्ब्रॉयडरी है उसका भी बिल्कुल बीच का हिस्सा है, वहां से हमने इसको फोल्ड कर दिया है। अब हम अपनी मार्किंग शुरू करेंगे।
तो सबसे पहले मैं नेकलाइन और शोल्डर का नाप लगाऊंगी। तो आपकी नेकलाइन की जितनी भी विड्थ दे रखी हो, आ, लेकिन आपको उतना ही विड्थ लेना है अपने नेकलाइन का जितना कि आपके नेक का विड्थ होता है। तो मेरा यहाँ पे तीन इंच है तो मैं तीन इंच पे ही निशान लगाऊंगी। और यहाँ पे मैंने शोल्डर का आधा निशान लगाया है सेवन इंच। तो आप जितना भी आपका शोल्डर है आप उसका आधा ले लें और यहाँ निशान लगा दें। सात इंच नीचे मैंने आर्म होल के लिए लाइन खींची है और इस जगह से भी मैं मेक श्योर करूंगी कि ये सेम सेवन इंच ही होना चाहिए जितना कि मेरा हाफ शोल्डर का निशान मैंने ऊपर लगाया है। अब इन दोनों लाइंस को मिला देंगे। अब हम इस जगह पे अपने बस्ट का निशान लगाएंगे। तो आपका जितना भी चेस्ट का मेजरमेंट है उसको आप चार से डिवाइड करें और उसके बाद उसमें एक इंच प्लस कर लें और यहाँ पे निशान लगा दें इस तरह। उसके बाद आधा इंच नीचे इस जगह से मैं शोल्डर ड्रॉप का निशान लगाऊंगी और इन दोनों पॉइंट्स को इस तरह मिला देंगे। अब यहाँ अब यहाँ कंधों से नीचे चौदह इंच नीचे मैंने कमर का निशान लगाना है और यहाँ आर्म होल की लाइन से पंद्रह इंच नीचे मैं हिप्स का निशान लगाऊंगी। तो यहाँ मैंने दोनों निशान बना दिए हैं। अब यहाँ मैं कमर के निशान के लिए सेम वही मेजरमेंट लेंगे। अपनी कमर के नाप को चार से डिवाइड करें और उसमें एक इंच प्लस कर दें और निशान लगा दें। सेम इसी तरह हिप्स का निशान भी लगाएंगे। अपने हिप्स के मेजरमेंट को चार से डिवाइड करें और फिर उसमें एक इंच प्लस कर दें। तो ये मार्किंग सिंपल कुर्ती की मार्किंग की तरह है, बिल्कुल वही मेजरमेंट और कटिंग का मेथड हमें अपनाना है। तो मैंने ये वीडियो पहले भी किया हुआ है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप उस मेथड को फॉलो करें और अपनी कुर्ती में बिल्कुल उसी तरह निशान लगाएं। बाकी यहाँ पे कोई भी नई चीज नहीं है। चलिए अब हम बैक साइड काटते हैं। तो ये देखिए हमारा फ्रंट साइड कट के तैयार है। अब ये बाकी बचे कपड़े से हम बैक साइड काटेंगे। तो हमने साइड से उतना ही कपड़ा फोल्ड किया है जितना कि हमें जरूरत है। ये देखिए इतना मैंने कपड़ा फोल्ड किया है और उसके बाद जो फ्रंट साइड की जो हमने कुर्ती अभी कटिंग की है उसे मैंने इस तरह प्लेस किया है इसके ऊपर और साइड साइड के जो फिटिंग्स के निशान हैं बिल्कुल एग्जैक्ट उसको लेते हुए मैंने मार्किंग कर दी है।
तो ये देखिए, ये आर्म होल की लाइन मैंने कर दी है और लेंथ कर ली है और इन सारे पॉइंट्स को मिला दिया है। अब ये कुर्ती के कपड़े को हटा के एक बार एग्जैक्ट मेजरमेंट के लिए मैं नाप भी ले लूंगी। तो सेम उसी तरह मैंने तीन इंच नेक की विड्थ ली है, सेवन इंच ली है मैंने शोल्डर की विड्थ, और उसके बाद हर जगह से सेम वही निशान जो हमने आगे के लिए दिए थे उसी को फॉलो करते हुए मार्किंग दे दी है। तो अगर आप चाहें तो जो कपड़ा आपने आगे का काटा है फ्रंट साइड, उसे रख के एग्जैक्ट मेजरमेंट का निशान लगा लें तो भी ये मार्किंग आप इसी तरह कर सकते हैं। पर मैं थोड़ा सा एक्यूरेट मार्किंग के लिए एक बार फिर से मार्किंग कर देती हूँ इंच टेप से, जिससे कि थोड़ी सी भी कपड़े उल्टा सीधा ना कटे। और अब मार्किंग हो चुकी है, तो अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे इस तरह। ये देखिए, हमारी बैक साइड की कुर्ती भी कट चुकी है। अब इसे भी हम साइड में रख देंगे। अब ये जो बचा हुआ कपड़ा है, ये देखिए आप देख सकते हैं इस तरह से बचेगा आपके पास। तो इस कपड़े को हम यहाँ से कटिंग करके इसको बराबर कर लेते हैं। पहले इस कपड़े से हम स्लीव्स काट सकते हैं अब, और बाकी का जो उधर कपड़ा बचा है उससे हम अपना सलवार काटेंगे। तो sleeves के लिए भी मैं पहले ही एक वीडियो कर चुकी हूँ जिसमें कि मैंने आपको बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बताया है किस तरह आप अपने sleeves की कटिंग कर सकते हैं। मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप उसे फॉलो करें और अपने sleeves कटिंग कर लें। तो बस इस कपड़े को आप फोल्ड करें और sleeves की मेजरमेंट देके कटिंग कर लें। तो ये देखिए, हमारे sleeves भी कट हो चुके हैं। अब यहाँ जो बाकी का कपड़ा बचा हुआ है इसमें हम सलवार काटेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे हमें काफी कपड़ा मिल जाता है। तो सलवार के लिए मैं पहले ही एक वीडियो कर चुकी हूँ जिसमें कि मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बताया है किस तरह आप सलवार की कटिंग करते हैं। तो बस इस बाकी बचे कपड़े से आपको सेम उसी मेथड से अपने सलवार की भी कटिंग कर लेनी है। तो उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा और आपने इससे कुछ नया सीखा होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.